यह संकर जी महादेव को देने स्री राम चलत मारस में बालकांड को बालकांड को और ओई खे फिर तूसी दाजी ने रचुए तो चबालिस वे दोहा पे हमने कल बिराम लगतो और उते हैं से आज फिर सुरू कर रहे है ब्रम्मा निरूपन धर्म विधी बर्नही तत्व विभाग कहनी बगती वगवंत के संतुत ज्यान विराग प्रम्मा को निरूपन धर्म को विधान और तत्वन को विभाग को बढ़न करत है और ग्यान बेराग से युक्त वगवान की बक्ती को कथन भी करत है यसा तूसी दाजी के रहे हैं यही प्रकार भरी माग ना ओई पूनि सवे निजे निजे आस्रम जाई प्रतिसंबत अति होई अनन्दा मकर वंजी नी गावनी मुनी व्रंदा यह प्रकार से माग के महीने वर इस्तनान करते हैं और फिर सब अपने अपने आसरों में चले जाते हैं हर साथ होते हैं यही तरह बड़ो आनन्द होते हैं मकर के इस्तनान करके मुनी गड़ चले जाते हैं जैसे के हम बता रहे हैं कि जा इलावाद में माग इस्नान और गंगा इस्नान की बात हो रही और ए सरी और गंगा से इराम चर्थ मारस के बाव सागर और गंगा रुपी उगी तुलना करी है गोस वावे तु सिदा जी ने एक वार भरी मकर नहाए सब मुनी से आस्रम सिदाए जग बालिक मुनी परम विवे की बर दुजरा के पद्टे की एक बार पूरे मकर वर इस्नान करके सब मुनी से अपने अपने आस्रम के लोट गए परम ग्यानी यग वाकल मुनी के चरनप पकड़के बार दा जी ने रख ल साधर चरन सरोज पकारे अतिपुनीत आसन बैठारे करिपूजा मुनि सुझसु बखानी बोले अतिपुनीत म्रदुवानी आधर पूरवक उनके चरन कमल दोए और बड़े पवत्र आसन पर बैठावने पूजा करके मुनि यग्वक्कल जी के सुझस को बढ़न करो और अतियंत्र पवत्र और कुमरवानी से बोले नात एक संसव बढ़ मोरे करगत देवेद तत सबुतोरे कहत समोई लागत भेलाजा जो नकयं बढ़ हो यकाजा हे नात हम मन में एक बड़ो संदे हमाई मन में बेधन को तत तो सब आपकी मुठी में है अरत आप अई बेध के तत तो जानवे वाले हो यके कर हमाई संदे निवाना कर सकत ये पे जो संदे जो कहत है कि हमें भे और लाज आत है भे इसे काई से कहूं आप जो ना समझो को हम पर चले रहे लाजी से कि इतनी आयू बीद गए अब तक ज्ञान नहीं हो और यदि नहीं कात तो बड़ी हानी होते हैं काय से फिर हम अज्ञानी बड़ी रहे हैं संते कहें असी नीति प्रभू सुर्ति पुरान मुनी काव हो इन विमल विवेकुर गुनसन की एदुरा है प् गुरू के संगे छिपाओ करवेश से निर्दय में निर्मल ग्यान नहीं हो थी असी विचारी प्रगटाउनी जिमोहू हरस हुनातिक हरहुनातिक करी जनिकरी छोहू राम नाम कर अमित प्रभागा संत पुरान उपनिसद गावा यही सोच के मैं अपनों अज्ञान करके यह अज्ञान को नास करो संत पुरान उपने सदन में राम नाम के असीम प्रभाग को गान करोगा है संतत जपत संभू अविनासी सिव भगवान ग्यान गुनरासी आकर चार जीव जग आहीं कासी मरत परम पदलेहीं कल्यार स्वरूब ग्यान और गुनन की रासी अवि संभू निरंतर राम नाम को जब करत राज संसार में चार जादी के जीव हैं कासी में मरने से सवई परमपत के प्राप्त करते हैं है मुनिराज बहु भी राम को नाम की महमा है कासी में मनने वालन की जीव के राम नाम को उफदेश करत हैं यही से उको परमपत मिलत है, हे प्रभू, मैं आप से पूछ रहा हूँ के राम कुआ है, और हे करपाने दान हमें समझा के कौँआ के कौँआ है, एक राम अवदेश कुमारा, तिनी कर्चरत विदित संसारा, नारी बिरें दुख लही हुआ पारा, बया हुरो सुरन राव जी के कौमार है, उनको चलत सारो संसा जानत है, उनने इस तरी के बिरें में अपार दुख उठा और कुरोध आवे फिर युद्ध में रामण के माई डारू, प्रभू सोई राम की अपर कोहू, जाती जपत तिर पूरारी, शत्त धाम सरवग तुम, कयों भी वेव को विच हे प्रभू बोई राम हैं और कोई दूसरे हैं, जिनके सिव जी जपत है, आप सत्त के धाम हो, सब कच्छू जानत हो, ग्यान विचार करके बताओ तना, जैसे मिटे मोर ब्रम भारी, कहें हूं सुकता नात विस्तारी, जाग बलक बोले मुसकाई, तुम ही विदिती रगु पती प्रभुताई, हे नात जोन प्रकार से हमाओ जो भारी ब्रम मिट जाए, आप वो ही कता विस्तार बुवक काओ, ये पे यग वक्कल जी मुसक्रा के बोले, सीर रगुना जी की प्रभुता को तुम जानत हो, राम भगत तुम मन क्रमवानी, चतुराई तुमरी में जानी, चाहँ सुने राम गुन गुडा, कीन हूँ प्रिष्ण, मन हूँ अती मूडा, तुम मन बचन और कर्म से सीराम जी ये भगत हो, तुमाई चतुराई को मैं जानगा हो, तुम राम जी की रहस्त में कोड़न का स तुमने ऐसो प्रस्ने करो, मानो बड़े ही मुड़ो। तात सुनो सादर मनुलाई, कहा हूँ राम में कैकता सुहाई, महा मोहू मैं से सुभी साला, राम कता काली का कराला। हे तात तुम आदर पूरोक मन लागा के सुनो, मैं से राम जी के सुन्दर कता कह रहा हूँ, बड़ा भारी अज्ञान में सासर है, और से राम जी की कता, वे नश्ट कर देए वाली भेंकर काली जी है। हानी, से राम जी की कता चंदमा की किर्ण के समान है, जी है संत रूपी चकोर्ट सदा, पान करत हैं, ऐसा ही संदे परवत जी ने करो तो, तब महा देए जी ने बिस्तार से, उनके उत्तर दो तो, कयाँ सुमती अनुहारी, अब उमा संबु संबाद, और भायाँ समय जी है तुझे ही, सुने मुने मिटे ही विशाद, जब मैं अपनी बुद्धी के अनुसार, वोई उमा और सिवजी को संबाद कात हूँ, वोई जिस जौन समय, जौन है तुसे भाव, उए है मुनी, तुम सुनो, तुमा बे साथ मिटे हैं, एक बार त्रेता जुग माही, संबु गए कुभंजरी सी पाही, संग सती जगजन निववानी, पूजेरी सी अकले सर जानी, एक बात त्रेता है, एक में सिवजी अगस्त मुनी के पास गए, और उनके संगे जगजग जगजनी, बवानी सी सती जी वी एताती, रिशी ने संबु जगजगत की इस्वा जानके उनके उनको पूजन करूँ, मुनीबर जवखानी सुनी महेस परम सूख मानी, रिशी पूची हर भगत सुहाई, कहीं संबु अधuckारी पाए, मुनिवर अगस्त जी ने राम गता विस्तार से कही जी के महिस्त ने परम सुक मान के सुनो फिर रिसी ने सिव जी के से सुन्दर हरी वक्ति पूची और सिव जी ने उनके अधकारी पाके रहस सहे वक्ति को निरूपड करो कहत सुनत रगुपति कोने गाता कचुदिन तान रहे गिरी ना था मुनी सान बिदा मा इधित्र पूरारी चले ववन संग दक्छ कुमारी स्री रवनाजी की गुड़न की कता कात सुनत कछु दिनन तक सिव जी उतराए फिर मुनी से विदा मांगे सिव जी दक्षिकुमारी सती जी के संगे अपने घर केलाश चलिया है तही अवसर भंजन महीं भाभारा हरी रगुबन से लीन अवतारा पिता बचन तजी राजु उदासी दंड़क वन विचरत अविनासी उने दनन प्रतीप को भार अतारवे की लाने स्री अजीने रगुबन से आवतार लगतो बे अवनासी भगवान उसमाई पिता की बचन से राज्य को त्याग करके तपस्टी और सादुवेस में दंडग बन में बिहार कर रहे थे हिर्दय विचारत जात हर कही वीदी तर सनी हो हुई गुप्त रूप अवते अवते रहू प्रभु गय जान सब को सिवजी एर्दय में विचारत जा रहे थे कि मगवान के दर्शन हमें कौन प्रकार हो है प्रभु के गुप्त रूप के अवतार लव है और हमाई जावे से सब लोग जान जे है सिरी संकर जी कहता है मैं ये बात को लेकर बड़ी खल वाली उत्पन हो गई लेकिन सती जी ये बेद के नहीं जाना था थी तुसिता जी कहाता है कि सिरी जी के मन में बेद खल वेको डर रहतो परंदू दर्शन की लोग में उनके नेत लल्चा रहे थे रावन मरन मनुज कर जाचा प्रभु विदी वचनु कीने चह साचा जो नहीं जाओं रही पसितावा करते विचारु नबबनते बनावा रावन ने अपनी म्रत्यू मनुज के हांस से मांगिया थी ब्रह्मा जी के वचनु के प्रभु शत्त कर वो चाहते मैं जो पास नहीं जात हूं तो उको बड़ो पस्तावा रहे जे है ये प्रकार से भी विचार कर रहे परंदू कोनु भी उकती ठीक नहीं वैठ रही उनके कपट कुरंगा ये प्रकार महादेव जी चिंता की बस में हो गए ओई समय नीच रावन ने जाके मारीज के साथ लाओ और मारीज तुरंत कपट म्रग बन गाओ करिच्छलू मूड हरी वेदेई प्रभू प्रभाव तस बिदितन तेही मरगवदी वंदू सहते हरी आए आस्रमू दे की नए ने जल चाए मूर्क रावन ने चल करके सीता जी कहल लाओ उए रामचंजी के बास तो एक प्रभाव को कच्छू भी पतो नातो मुर्क के मार के भाई लच्मन सही स्री आस्रम में आए और उने आस्रम के खाली देखके मतलब सीता जी के ना पागे उनके नित्र भराए बिरह बिकल नरही वर गुराई और खोजते विपने पिरत दो भाई कबहू जोग बियोग न जांके देखा प्रगट विरह दुख ताके स्री रगनाजी मनस्त की भाँती बिरह से ब्याक लोग दोनों भाई या बन में सीधा सीधा खोजत फिर रहे जने के कवं कुन सायोग ब्योग नहीं भाऊ उनमें प्रतक्षिबर देखके आदनी हैरान थे अती विचित रगपती चरित जान नहीं परमिसो जान स्री रगनाजी को चल तो बड़ा ही बिचित रहे उनके पहुंच गए पहुंचे वह ग्यानी जन बहुत एक ग्यानी जन जो पहुंचे वह हैं वे जानात हैं जो मनमुती हैं वे पिसेस रूप से मौ बसके हो गए स्री राम जी के देखो और उनके एर्दा में बहुत बारी आनन दुपर वाओ उन सोभा के समद्र के सिफ जी ने नेत भर के देखो परंतु अवसर ठीक न जाके जानके पड़्चा नहीं करोने जै सच्चदानन्द जग पावन असे कहीं चले उमनो जिनन सावन चले जात सिवसती समेता पुनी पुनी पुलकत कृपा निकेता जगत के पवत्र करे वाले सच्चदानन्द की जयो ये प्रकार कह के काम देओ को नास करे वाले सिरी सिफ जी चल पड़े कृपा निधान सिफ जी बार बार आनन से पुलकत होत सती जी के साथ चले जा रहे थे सती सो दसा संभुखे देखा और उपजासंदे हुविसेसी सती सो दसा संभुखे देखी और उपजासंदे हुविसेसी संकर जगत बंद जगधी सा सुर्नर मुनिसव नावतिसी सा सती जी ने संकर जी की वदसा देखी तो उनके मन में बड़ो संदे उत्पन होगा। बे मनी मन कान लगी। संकर जी को सार जगत बंदना करतो बे जगत के इस्वर है। देवता मनस मुनी सब इनके प्रती सिर्द नवात है। ब्रह्मा जो व्यापक विरज अजस अकल अनिय अवेद सोकी देधर हो इनर जाहिन जानत वेद जो ब्रह्मा सरव्यापक माया रहत अजनमा अगोचर इच्छा रहत और वेद रहत हैं और जीए बेद भी नहीं जानत का वह देधारा करके मन सो सका था। नर्तनुधारी सो सरवग्य जतात्रुपुरारी कोज़ई सो की अग्य इवनारी ज्यान धाम स्रिपती असुरारी। देवताओं के हितके लाने मन सुसरी धानक करवेगे वाले जो विष्णु बगवाने बेभी सिवजी की वहाती सरवग्य बेज्ञान के बंडारे लश्ची पतिया और असुराइं को सत्रुपुरू बगवान विष्णु का अज्ञानी की तरह इस्तरी के खोज़त पर रहे संभु किराप पुनि म्रसना होई शिव सरवग्य चान सब कोई आसेसंस है मन भया हुआ पारा होई नहीं हिर्दय प्रभो होते पिचारा फिर सिवजी के वचन भी जूते नहीं हो सकत सब को जानात है कि सिवजी सरवग्य सदी के मन में यी प्रकार अपार संदे उठ खड़ कि प्रकार कौरों भी प्रकार दी संदे उठ इमें ज्ञान को पादवार नहीं हो पात है जदभी प्रकट ना कैऊ भवाणी हर अंतर्जामी सभ जानी सुने ही सती तब नारी सुभा। संसे असीना दराः औरे काओ। यह तब भवाणी जी ने प्रकट कच्छु नही गओ अंतर्जामी से स्व जी सभ जान गए बेभी बोले है सती सुनो तुमा इस्तिरी सुवा है ऐसो संदे मन में कभूना रखो चाहिए जासु कता कुम बजर सिगाई बगती जासु में सुनही सुनाई सोई ममिष्ट देव रगवीरा सेवत चाही सदा मुनि धीरा जिनकी कता को अगस्तिरी सी ने गान करो जिनकी वहां थी मैंने मुनि की सुनाई बे वही हमाई श्टिदेव सी रगवर जी है जिनकी सेवा ग्यानी मुनि सदा करत है चंद है वही या मुनि धीर जोगी सिद्ध संतत भिमल मन चेही जावे कहीं नेती निगम पुरान आगम जासू की रती गावई सोई रामू व्यापक प्रम्म भुवन निकाय पती माया धनी अवो तेरियू अपन भगत हित निजित तंत्र नित रगु कुल्मनी ज्यानी मुनी योगी और सित निरंता निर्मल चत से जिनको ध्यान करता था बेद पुरान और सात्र नेती नेती कहके जिनकी कीर्टी गाथ और नहीं सर्वे व्यापक समस्तर रम्माडन के स्वामी मायवती नित प्रम्सुतंत ब्रम्वसरू भगवांसी राम की अपने भगतन की हितके लाने अपनी एक्षा से रगु कुल में मणी रूप में अवता लव है तो भगया अब इंक्यान दोहा पे हम बिराम ले रहे हैं लागना और उपदे से जदभी कहे हूँ सिववार वहु बोले भाईसी महेसु हरी माया बलू जान शिये तो भगया आज जो बिराम इंक्यान दोहा पे ले रहे हैं कल फिर बाल कांड में हम इक्ता इंक्यान नंबर दोहा से सुरुवात करें तो जो स्री रगुना जी अकल ब्रहमाइंड नाया इस रष्टी के आधार स्री रामचर जी को मानस जोन गागर में सागर की भाती समा है ऐसी स्री रामचर जी तमानस के हम बाराम बार प्रणाम कर रहे हैं और ये रामाइंड की रचीता तुलसी दास के जो आराद इस्टीदेव है सिरी रामचर की जै जान की मैया की जै बोलो भई भरत लाली की जै बोलो भई सत्रुगन की जै बोलो भई लखन लाली की जै बोलो भई पजरंग बली की जै हमापती महादेव की जै बोलो भई सबसंतन की जै बोलो भई गुरू पित माता की जै बोलो भई अपने अपने मात आपिता कीजे तो भाई हम लेर विदा कल पर बुंदेली मानी के चदरपुर केंद से स्री राम जित्मानस को पाट आपके सबके सुनाएं और माना को कल्नार करेवाली स्री राम जित्मानस सबके जीवन को और सबके घर को हिस्ता बने ऐसी कोसित बुंदेली चुगली किया राम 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 राम